ओम शिवाय नमस्तुभ्यम, har har Mahadev. 4 जुलाई से सावन का महीना शुरू हो रहा है और इस साल सावन का महीना 2 मास चलेगा। तो आप सभी को सावन महीने की बहुत बहुत बधाई हो। सावन का महीना Shankar Bhagwan के भक्तों के लिए बहुत ही खास महीना होता है। जो सावन के महीने में शंकर जी के मंदिर में जाकर दर्शन करते हैं उनकी सभी मनोकामना पूरी हो जाती है और जो 12 ज्योतिर्लिंग की दर्शन करते हैं उनकी भी सभी मनोकामना पूरी होती है। तो इसलिए आप सावन के महीने में एक नियम बना लें और Shankar Bhagwan के मंदिर में जाएं, एक लोटा जल और एक बेलपत्र चढ़ाएं और अपनी मनोकामना बोलते हुए भगवान को जल अर्पित करें। आप जब भी Shankar Bhagwan के मंदिर में जाएं, 2 पात्र में जल लेके जाएं। ये 2 पात्र का जल आपको कांवर के जल के बराबर इसका महत्व रहेगा। आप अगर आपके पास 2 पात्र नहीं है तो आप एक छोटी कटोरी ले लें, उस छोटी कटोरी में आप जल भरकर उसके अपने पात्र के ऊपर लेके जाएं और आप Shankar Bhagwan को 2 पात्र से जल अर्पित करें। तो इसका महत्व आपको कांवर के जल के बराबर होगा। pandit Pradeep Mishra ji ने कहा है कि साधारण से साधारण व्यक्ति भी सावन के महीने में 2 पात्र से जल अर्पित करे तो इसका महत्व गंगा जल के बराबर हो जाएगा। सावन के महीने में आप 108 मूंग के दान या 108 चावल के दाने या 108 सरसों के दाने या 108 बेलपत्र या 108 सफ़ेद फूल Shankar Bhagwan को अपनी मनोकामना बोलते हुए अर्पित करें तो इससे भी आपकी मनोकामना पूर्ण हो जाएगी। और जब आप Shankar Bhagwan के मंदिर से निकलें तो जो बाहर में नंदी महाराज विराजमान रहते हैं उसके कानों में अपनी मनोकामनाएं बोलते हुए उनके ऊपर एक बेलपत्र चढ़ा दें। आप कितनी भी परेशानी में हो या आपके ऊपर दुख, दुख पड़ा हो तो आप इस तरह से अपनी मनोकामना नंदी महाराज के कानों में बोलेंगे तो आपकी मनोकामना पूर्ण होगी। आप Shankar Bhagwan के मंदिर में बेलपत्र जरूर चढ़ाएं। अगर आपके पास बेलपत्र नहीं है तो वहाँ पे जो बेलपत्र चढ़ा है उसे धोकर आप इस तरह से चंदन लगाकर उन्हें एक बेलपत्र जरूर से अर्पित करें। सावन के महीने में जो सावन सोमवार करता है वो पशुपति व्रत ना करें और जो पहले से पशुपति व्रत कर रहा है वो सावन सोमवार ना करें। अगर आप पशुपति व्रत पहले से कर रहे हैं और सावन सोमवार आपको करना है तो आप पशुपति व्रत को रोक दीजिए और सावन जब ख़त्म हो जाए तो आप अपना पशुपति व्रत को फिर से चालू कर सकते हैं। तो इस तरह से आप 2 व्रत एक साथ नहीं कर सकते हैं। pandit Pradeep Mishra ji ने अपने कथा में ये बताया है कि आप 2 व्रत एक साथ नहीं कर सकते हैं।
सावन के महीने में जल वृष्टि बहुत ज़्यादा होती है और Shankar Bhagwan के ऊपर भार ज़्यादा होता है, तो पार्वती जी और गंगा दोनों मिलकर इन्हें संभालती है। इसीलिए Pradeep Mishra ji ने कहा है कि आप जब दो लोटा जल चढ़ाएंगे तो वो उसका महत्व कांवर के बराबर हो जाएगा और उसका महत्व गंगा जल के बराबर हो जाएगा। अगर आपको मेरे ये वीडियो पसंद आया हो तो लाइक करिएगा, शेयर करिएगा और मेरे चैनल में अगर आप नए होंगे तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। धन्यवाद। har har Mahadev.